अस्सलाम वालेकुम आज मैं आप के लिए लेकर आई हूँ अंडा कढ़ाई करी की recipe. आपने अंडा करी तो कई बार बनाई होगी अलग अलग तरीके से भी बनाई होगी। एक बार इस तरह से अंडा kadhai curry को बनाकर देखें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आइए इस मज़ेदार सी recipe को बनाना शुरू कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे आलू को भी क्यूब्स में कट करके लिया है, शिमला मिर्च को कट करके लिया है और अंडों को बॉयल करके उनका छिलका उतार करके ले लिया है, उसमें भी कट भी लगा लिए। इसी के साथ इसमें हम सबसे पहले स्प्रिंकल करेंगे नमक, उसी के साथ हम वन टीस्पून जितना स्प्रिंकल करेंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर और इसे थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे। जैसे कि पनीर कढ़ाई बनाते हैं, सेम उसी मेथड के साथ बनाएँगे और ये बहुत ही ज़्यादा मज़े का बना। ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया और ख़ुद से इस recipe को सोचा है। आप भी इस तरह से बनाएँ और रियली सबको बहुत पसंद आए, बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनी थी। इसमें एक अच्छा सा मिक्स देंगे, इसे भी साइड कर देंगे और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पे हमें विशेष वही ऐड करनी है जो हम कढ़ाई पनीर में विशेष ऐड करते हैं और सेम उसी तरह से हम टू टाइप्स में भी विशेष कट करेंगे। एक मैंने फाइन चॉप किया हुआ है और दूसरी मैंने क्यूब्स में कट करके लिया है। अभी मैं कढ़ाई में तेल को गर्म करेंगे, उसमें सबसे पहले हम अंडे को फ्राई कर लेंगे, जो कि मैंने अंडे में नमक और मिर्च लगा करके रखा था। इसे हमें स्किन को गोल्डन होने तक नहीं फ्राई करना है, हमें स्किन इसकी सॉफ्ट रखनी है, हार्ड नहीं रखनी है, इसलिए हमें इसे पिंक होने तक ही फ्राई करना है। और जो मैंने क्यूब्स में वेजेस कट करी थी, शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज को, इन्हें भी हम लाइटली फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे तीनों चीज़ों को यहाँ पे उसी तेल में जिसमें मैंने अंडे फ्राई करके निकाले थे, उसी तेल में हम इसे भी फ्राई कर लेंगे और फ्लेम को हम मीडियम टू हाई पे रखेंगे और इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये सब्ज़ी जो है ना, ये अंडा करी बहुत ही ज़्यादा लजीज, बहुत टेस्टी बनता है। एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा मेरे कहने से। और ये वेजीज़ को भी हम अभी ट्रांसफ़र कर लेंगे। सारी वेजीज़ मैंने निकाल ली है। अब इसी ऑयल में हम जो मैंने आलूओं को मैरिनेट करके रखा था उसे भी फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे हम जितने भी आलू थे हमारे पूरे के पूरे यहाँ पे ऐड कर देंगे। हमें आलूओं को फ्राई करना है गोल्डन होने तक, इन्हें हम टेक आउट नहीं करेंगे। जब ये गोल्डन होने तक फ्राई हो जाएंगे तो बाकी के मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे, जिसमें कि अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है। इसका कच्चापन ख़त्म होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने प्याज का भी इस्तेमाल किया था, एक नॉर्मल साइज़ की प्याज इसी पेस्ट में ऐड किया था। और दूसरा, अब ये जब हमारे जो अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट है, इसका कच्चापन फिनिश हो गया है, तो जो भी चीज़ मैंने बारीक बारीक से चॉप करके रखी थी पूरी हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। और इसी के साथ ही साथ इसमें हम बेसिक मसाले भी ऐड कर देंगे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, गरम मसाला पाउडर और टेस्ट के हिसाब से मिर्च।
अब सारी चीज़ों का कच्चापन ख़त्म होने तक और वेजीज की थोड़ी सॉफ्ट होने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। काफ़ी हद तक ये फ्राई हो चुके हैं। मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम में इन्हें फ्राई कर लिया और बहुत ही अच्छी से खुशबू आने लगी हैं। इस पॉइंट में आपको चेक करना है कि आपके आलू पक चुके हैं। काफ़ी हद तक आलू इस पॉइंट में पक चुके हैं। मैंने यहाँ पे थोड़े से मटर का भी इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास फ्रोज़न मटर हो तो ऐड कर दें, पर जब ये मैंने recipe तैयार करी है उस टाइम सीज़न चल रहा था तो मेरे पास फ्रेश मटर थी, इसलिए मैंने फ्रेश मटर को ऐड किया है। आलूओं के गलने तक इसे हम कवर करके पकाएंगे। आप इस पॉइंट में चेक कर लें, कभी-कभी आलू गल जाते हैं। मैंने यहाँ पे फाइव मिनट्स के लिए ही कवर करके पकाया है, तो जो मैंने सब्जियाँ भी ऐड करी थी वो भी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी और आलू भी गल जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे फाइव मिनट्स के लिए इसे कवर करके पकाया है और आलू हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसकी कंसिस्टेंसी को देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑयल भी हमारा वो सरफेस पर आ चुका है। तो यहाँ पे मैं फिर से आलूओं को चेक करूँगी तो थोड़ा सा इसमें मुझे कसर लग रहा है, इसे थोड़ी देर कवर करके और पकाएंगे क्योंकि इसमें टमाटर वगैरह ऐड है तो थोड़ा लेट आलू गलते हैं, जो जिसमें खटास होता है उसके साथ आलू थोड़ा लेट गलते हैं। तो मैंने इसे टू से थ्री मिनट्स के लिए और कवर किया था, मीडियम टू लो फ्लेम में रखा था और अब इस पॉइंट में आलू अच्छी तरह से पूरी तरह से गल चुके हैं। आपको इस पॉइंट में बिल्कुल अच्छे से आलूओं को पक जाना चाहिए, जभी आपको आगे का नेक्स्ट स्टेप आपको करना होगा। और अब इस पॉइंट में हम फ्राइड जो मैंने वेजीज को फ्राई किया था और अंडों को फ्राई करके रखा था, इस पॉइंट में हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें अपने हिसाब से पानी, जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से पानी आपको ऐड करना होगा। इसमें एक अच्छा सा मिक्स देंगे जिससे कि सारे वेजीज में सारे मसाले में अच्छे से ये मिक्स हो जाए। और इसकी करी है वो आपको थिक रखनी है, जैसे आप पनीर के लिए करी रखते हो थोड़ी लल जैसे सलबली टाइप की, थोड़ी मिक्स टाइप की, उस तरह से आपको रखनी है। और आप देख सकते हो इसकी लुकिंग कितनी ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़्यादा मज़े की अन जो हम लोग पनीर कढ़ाई बनाते हैं उससे भी ज़्यादा टेस्टी ये अंडा कढ़ाई बनती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आपको ये recipe कहीं भी नहीं मिलेगी, ये मैंने अपने अपने हिसाब से इसे सोचा था और इसका एक्सपेरिमेंट किया है। बहुत ही ज़्यादा मज़े की, बहुत टेस्टी बनी थी। और ये आपको recipe कैसी लगी है कमेंट्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अगर आप इसे एक बार इस तरह से ट्राई करेंगे तो आपको बहुत मज़े की लगेगी। तो इस तरह से आपको कहीं भी नहीं मिलने वाली है। अगर आपको ये अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को ज़रूर से सेव कर लें, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसमें आप पानी ऐड करें अपने हिसाब से, इसे कवर करके थोड़ी देर पकाएंगे कम से कम पाँच मिनट के लिए, जो कि मैंने जो थोड़ी कूप्स में कट करके वेजीज ऐड किया था ना, उसे भी थोड़ा सा आपको गलाना है, इसलिए आपको इसे थोड़ा पानी ऐड करके फाइव मिनट्स के लिए कवर करके इसे पकाना है। इसमें धनिया ऐड करेंगे और एक बेहतरीन से फ्लेवर के यहाँ पे बीच से कट करके हम हरी मिर्चियाँ ऐड करेंगे और इसे दो मिनट के लिए आप कवर करें। इसे सर्व करें रोटी नान चपाती के साथ और घी लगी चपाती के साथ आप इसे जब सर्व करेंगे ना तो आपको बिलीव नहीं होगा कि आप कितना टेस्टी खाना खा रहे हैं। आपको ये नहीं लगेगा कि आप अंडा करी खा रहे हैं, आपको बहुत ही लजीज बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा ये आपको सालन लगेगा, ये करी लगेगी बिल्कुल पनीर से भी ज़्यादा टेस्टी। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिए, मैं पूरी उम्मीद के साथ कह सकती हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि ये है ही इतनी ज़्यादा टेस्टी। आपको देखकर भी लग रहा होगा कि कितनी लजीज बनी होगी। आपको कैसी लगी कमेंट्स में बताएं। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करते हैं और अगर सारी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जैसे कि मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, आपको वीडियोस देखने को मिले। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी। कैसी लगी कमेंट्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। इसे जब ट्राई करें तो फीडबैक दें। Thank you for watching, take care.